Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, MCC ने stray vacancy round का शेड्यूल चेंज कर दिया है। जैसा कि प्रीवियस शेड्यूल था उसमें 16 दिसंबर 22 को result आना था, लेकिन वो result नहीं आया है और शेड्यूल चेंज हो गया है। MCC ने इस बार एक कंसेंट का ऑप्शन रखा है stray vacancy round के लिए। हमने वीडियो में पहले भी आपको बताया था कि अगर MCC कंसेंट का ऑप्शन रखता है तो स्टूडेंट को काफी फायदा होगा, क्योंकि इसमें seat ब्लॉक होने के कोई चांस नहीं है। तो इसमें कंसेंट का ऑप्शन रखा है। पहले एक बार इसका हम शेड्यूल देख लेते हैं, उसके बाद में आपको कंसेंट में यस या नो करना है, वो बड़े ध्यान से करना है। वो कैसे करना है, नहीं तो आपको बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा। ये भी मैं आपको बताऊँगा कि आपको इसमें क्या करना है और उसके बाद में स्पेशल स्ट्रे होने के चांसेज हैं या नहीं है, इस वीडियो में हम वो भी चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम ये नोटिस देख लेते हैं। तो MCC की वेबसाइट पर ये नोटिस अभी 17 दिसंबर 22 को MCC ने जारी किया है। उसमें यही लिखा है कि अभी स्टेट्स के mop up डिले हो रहे हैं, उसकी वजह से ऑल इंडिया का stray vacancy round भी डिले करना पड़ रहा है, क्योंकि जिन कैंडिडेट्स को स्टेट के mop up में seat मिल गई है वो स्ट्रे में एलिजिबल नहीं है, तो उन बच्चों को वहाँ से अनएलिजिबल करना पड़ेगा उनको, इसलिए ये stray vacancy round में डिले हो रहा है। एक बार इसका हम शेड्यूल देख लेते हैं। तो आपको MCC को यह बताना है कि हम stray vacancy round में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते हैं। जिन कैंडिडेट्स को स्टेट में seat मिल गई या पार्टिसिपेट नहीं करना चाहते हैं स्ट्रे में, वहाँ उनको यहाँ पर कंसेंट देना होगा। यस और नो में कंसेंट है। कंसेंट का इसमें थोड़ा सा अपोजिट है, मैं आपको बताऊँगा, समझने में स्टूडेंट गलती करेंगे, इसलिए मैं आपको बताऊँगा कि आपने कंसेंट कैसे देना है। तो ये जो आप देंगे वो 17 से लेके 20 दिसंबर 22 तक देंगे। इसके बाद में seat अलॉटमेंट का जो प्रोसेस होगा, MCC का जो इंटरनल प्रोसेस हो गया, वो 21 दिसंबर से 22 दिसंबर तक होगा। result डिक्लेयर हो जाएगा 23 दिसंबर को और रिपोर्टिंग 24 से 28 दिसंबर 22 तक रहेगी। अब इसमें कंसेंट क्या देना है आपको, तो कंसेंट देने के लिए आपको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद में आपको इस प्रकार का ऑप्शन मिलेगा। पहले आपको यहाँ पर चेक करना है, ये मैसेज आपको मिलेगा, इसमें आपको अच्छी तरह से पढ़ना है इस मैसेज को। इसमें लिखा हुआ है कि अगर आप ऑप्ट आउट करना चाहते हैं stray vacancy round से, यानी कि आप stray vacancy round से बाहर निकलना चाहते हैं, इसमें पार्टिसिपेट नहीं करना चाहते जो MCC द्वारा कंडक्ट करवाया जाएगा, तो इस कंडीशन में आपको यस देना होगा। इस कंडीशन में आपको यस देना होगा अगर आप पार्टिसिपेट नहीं करना चाहते MCC के stray vacancy round में। आपको फिर से यहाँ ध्यान रखना है, इसमें स्टूडेंट्स को काफी सारा कंफ्यूज होगा। मैं आपको फिर से बता देता हूं, अगर आप पार्टिसिपेट नहीं करना चाहते MCC के stray vacancy round में तो आपको यहां पर यस ऑप्शन फिल करना है। आप यहां यस ऑप्शन फिल करेंगे तो stray vacancy round में आपको कोई किसी प्रकार की seat अलॉट नहीं होगी, आपको कंसीडर नहीं किया जाएगा, अलॉटमेंट के लिए कंसीडर नहीं किया जाएगा, आप यस करेंगे। लेकिन ऐसे स्टूडेंट जो stray vacancy round में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं उनको यहां पर नो देना है। यहां पर आप अपोजिट नहीं दे दें, नहीं तो आपका नुकसान हो जाएगा। और फिर इंटर पासवर्ड आपके डाल करके सेव एंड प्रोसीड करना है। अब अगर आप इसमें पार्टिसिपेट नहीं करना चाहते हैं और स्टेट में आपको seat मिल गई है तो आप यहां, यहां पर कंसेंट देंगे तो आपको seat अलॉट नहीं होगी और आपकी जो सिक्योरिटी मनी है वो आपको वापस मिल जाएगी। अगर यहां आप कुछ भी ऑप्शन नहीं देते हैं तो mop up राउंड के अकॉर्डिंग जो आपने चॉइस फिल की थी उसके अकॉर्डिंग आपको seat अलॉट हो जाएगी। उस seat पर आप ज्वाइन नहीं कर सकते और ज्वाइन नहीं कर सकते तो आपकी सिक्योरिटी मनी फॉरफिट हो जाएगी। इसलिए आप अगर पार्टिसिपेट नहीं करना चाहते हैं stray vacancy round में आपको seat मिल चुकी है तो यहां पर आपने ऑप्शन यस दे देना है। पार्टिसिपेट नहीं करना चाहते तो यस ऑप्शन देना है, पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो नो ऑप्शन आप दे सकते हैं। तो ये mop up की जो चॉइसें हैं उसी के अकॉर्डिंग अलॉटमेंट होगा। तो मैंने आपको समझा दिया है इसके बारे में, आपने इसमें बिल्कुल भी एक परसेंट गलती नहीं करनी है, नहीं तो आपको बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा। यस और नो को आप अच्छी तरह इस मैसेज को रीड करके फिर आप अपने अकॉर्डिंग यस और नो का ऑप्शन फिल करें। तो इस प्रकार से stray vacancy round का result 23 दिसंबर 22 को आ जाएगा और जैसे ये result आ जाएगा हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। तो इसमें आपको stray vacancy round के लिए बड़े ही ध्यान से करना है। जिन कैंडिडेट्स ने mop up में पार्टिसिपेट किया था, चॉइसें फिल की थी, तो उनको अगर seat मिल गई है तो वो इसमें पार्टिसिपेट ना करें ताकि वो seat ब्लॉक नहीं होगी और नीडी स्टूडेंट को seat मिल जाएगी। अब बात करें हम स्पेशल स्ट्रे के बारे में, तो इस प्रकार का जो कंसेंट है वो इस बार लिया जा रहा है। हमने पहले वीडियो बना के भी बताया था कि अगर कंसेंट लेता है MCC तो seat ब्लॉक होने के कोई चांस नहीं है। तो इसमें seat ब्लॉक होने के कोई चांस नहीं है। दूसरा, यहां पर मैपिंग भी हो रहा है, जिन स्टूडेंट को स्टेट में seat मिल गई है उनको यहां seat अलॉट भी नहीं होगी, तो उससे भी seat ब्लॉक होने के कोई चांस नहीं है। जब seat ब्लॉक नहीं होगी तो स्पेशल स्ट्रे होने के कोई चांस नहीं है। और ये डेट भी 28 दिसंबर तक बढ़ चुकी है, इसलिए स्पेशल स्ट्रे के लिए कोई चांस लग नहीं रहे हैं। फिर भी अगर ये होता है, स्पेशल स्ट्रे कंडक्ट होता है, तो आगे मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए जय हिंद।